हेलो स्टुडेंट, एम शूरच फ्रॉम वरारची बोर्ड एक्साम को बहतर बनाने के लिए मैंने समय के अनुसार आपके कोर्स प्रारम कर दिया है सबसे पहले आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मैं जो वीडियो आपको दू उसकी सूचना सबसे पहले आपको मिल सकते सबसे पहले हम क्लाश 12 के बारे में बात करेंगे मैज सुब़ 7 बजे, फीजिक्स प्रती दिन साम 7 बजे चलेगा, केमेश्ट्री साम 8 बजे चलेगा हेलो दोस्तो, गुड मोनी, क्लाश 12th NCRD, संबन तता फलन, प्रशनावली आज बताएंगे 1D, हर्सवरूप सर्मा द्वारा ये पढ़ा जा रहा है, जो लेखक हैं, वो हर्सवरूप सर्मा से ही हम वीडियो बना रहे हैं जिसको बाला जी का चाहिए, वो कमेंट करके बताएं, अगर ज्यादा से ज्यादा बच्चे रहेंगे तो बाला जी से हम बनाना सुरूप कर देंगे लेकिन हर सुरूप सर्मा से ज्यादा से ज्यादा बच्चे है, इसलिए मैं इससे बना रहा हूँ और इसके पहले चंद्र सिखर दूबे से जो जो विद्यारती अगर पढ़ रहा हैं उनका वीडियो मैं बना दिया हूँ 1.1 से 13 प्रश्णावली तक वीडियो बना दिया हूँ उसके बाद हम 1D को बताएंगे तो प्रश्णावली 1A में कोश्चन नमर 5 मैंने छोड़ा हूँ था निमनलिखित बिन्दूओं के समुच्चियों का चीत्र खीचो ये चीत्र था तो ढूसरा था एक्स वाई कोलन एक्स ग्रेटर दैन जिरो ये दो कोश्चन था इसका चीत्र बनाना था ये कोश्चन मैंने छोड़ा था चलिए इस कोश्चन को मैं कबर करता हूँ फिर आगे हम बता देते हैं तो देखिए सबसे पहले पहला x y kolon x greater than 0 देखिए x greater than 0 है मतलब 0 से ये value क्या है? बढ़ा है कौन कौन सा? x और y और ये दोनों को दोनो पॉजिट्व में है plus में है मतलब ये value plus में दिख रहा है ये भी value plus में दिख रहा है और ये क्या plus में है? लेकिन 0 से बड़ा है greater than तो हम क्या करेंगे चतुर्थांस में इसका चीतर बनाएंगे ठीक है यह है चतुर्थांस x plus के लिए x minus के लिए x dash जी से करते हैं y y dash clear है तो यहाँ पे हमें जो दिख रहा है यह x के लिए पहला और यह चतुर्थांस है तो इसमें x के लिए positive होता है और इसमें y के लिए positive होता है तो हम क्या करेंगे x के लिए और y के लिए positive होता है और यहाँ पे हमारा negative होता है ठीक है तो क्या करेंगे यह चायंकी दम भाग करेंगे ठीक है इस तरह से यहां से ऐसे आप खीच सकते हैं तो इसका जो figure होगा चीतर होगा वो कुछ इस प्रकार से होगा किसका xy colon x greater than 0 जिसका चीतर यह होगा अब बात करें उसका second का वहीं चीज़े है greater than के स्थान पे less देना गर आ जाए तो less than अगर आजा तो यह जो मैंने च्छायंकित भाग किया था यह च्छायंकित भाग उठकर इस साइड चला जाएगा कैसे समझ लीजी यह चतूर थान से यहाँ पे x x dash y y dash तो यह जो च्छायंकित भागे वो इधर चलाएगा ठीक है यह हो जागा इस question का चित्र तो यहाँ पे मैंने दो question जो छोड़ा हुआ था उसको कबर कर लिया चलिए और कौन सा मैं छोड़ा हुआ था उसको मैं कबर कर लेता हूँ प्रिश्णावली 1b 1b में question नमर 3 का पहला मैंने question छोड़ा हुआ था क्या था इस संबंद को एक 3R1 दोरा दर्साईए तो यह भी question मैंने छोड़ा हुआ था जो पूरा नहीं कर पाया उसको मैं इसको अभी मैं clear कर देता हूँ उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे तो देखिए question था a command दिया गया था और r command हमें दिया गया था तो इसी को बोला था इस संबंद को एक 3R1 दोरा संदाईए तो सबसे पहले क्या करेंगे यहां पे जो हमारा एक संबंद दिख रहा है ठीक है y बराबर x प्लस 1 तो यह जो value है पहले हम 1 रखेंगे तो हमारा एक मान आएगा 2 रखेंगे 3 रखेंगे इस तरह से रख कर पहले मान गया करेंगे तो x बराबर अगर हम 1 रखते हैं तो क्या हो जागा y बराबर y बराबर 1 प्लस 1 1 बराबर के 2 आजाएगा मतलब अगर मैंने 1 रखा तो 2 आगया इसी तरह से अगर x बराबट 2 रखेंगे तो y बराबट 2 प्लस 1 बराबट के 3 आ जाएगा जिसम कहेंगे 2 और 3 इसी प्रकार लिख सकते हैं आप यहाँ पे इसी प्रकार जो हम value रखेंगे जैसे अगर हम 1, 2 रख दियें अब 3 रखेंगे तो 4 आएगा 4 रखेंगे तो 5 आएग इस तरह से मैंने 6 तक रख लिया जो की हमें a मान के लिए 6 तक दिया गया है तो यहाँ पर तो मैंने रख लिया अब इसको हमें क्या बता राएग द्वारा बता राएग तो चलिए 3 आरएग द्वारा हम बता देते हैं देखिये 1, 2, 3, 4, 5, 6 यह किस के लिए है यह है प्रा प्रांथ था और एक क्या था परिसर था तो प्रांथ मैंने 1 से 6 तक ले लिया देखिए कैसे one two three four फिर यहां पर five लेंगे तो यह six हो जागा six लेंगे तो seven यह छोड़ा हुआ था तो प्रांथ तो मैंने एक तरफ ले लिया इसको को लेते हैं एक शर्कल में और एक लेते हैं परिसर के लिए परिसर क्या है दो, तीन, चार, पांग, छे, साथ यह परिसर के लिए अब इसको एक 3 आड़ेक दारा बताना है तो हम क्या करेंगे, तीर आइक दारा बताएंगे जैसे 2 को 2 के साथ लेंगे clear है 3 को 3 के सार 4 को 5 को 6 को यह एक 3 आरेक द्वारा इस तरह से हो जाएगा ठीक है इसमें 1B included था तो यहाँ पर यह हो गया 3 आरेक द्वारा जो चीतर बना था वो मैंने चलिए यहाँ से आज का वीडियो बना जा रहा है प्रश्णावली 1B सबसे पहले आपको इसमें पढ़ना क्या है किसमें 1D में जो आपको पढ़ना है वो पढ़ना है स्वतूले संबंद स्वतूली को इंगलेस में क्या कते हैं स्वतूली को कते हैं reflexive relation ठीक है मैं यहाँ पर लिख देता हूँ reflexive relation यह है स्वतूले संबंद अगर यह चीज़े समझ जाते हैं तो प्रश्णावली 1D पूरी तरह से आप complete कर लेंगे तो चलिए सबसे पहले बताएंगे कि स्वतूले संबंद कब होगा और इसकी परिभासा तो इसकी परिभासा है समुचे A पर संबंद आर इस प्रकार हो कि A का प्रत्यक अवयव स्वयम से आर द्वारा संबंदित हो नहीं समझ जाते हैं बाते चलिए इसको एक्जांपल के मादम से हम समझाने की कोशिश करेंगे तो स्वतूले संबंद तभी कहलाएगा मतलब देखिए A पर कोई समझ हो तो A इस प्रकार परिवासित होगा कि A का प्रत्यक अवयव क्या हो स्वयम स्वयम से आर द्वारा समझ दित हो तभी वो स्वतूले होगा तो स्वतूले को हम क्या करेंगे एक्जांपल के मादम से समझेंगे जैसे एक जांपल से समझेंगे कि X बराबर Y क्या ये स्वतूले है या नहीं है ठीक है क्या है कि X बराबर Y क्या ये स्वतूले है या नहीं है तो चले इसको हम बता देते हैं जो परिवासा था कि स्वयम से आर हमारा होना चाहिए क्या आर क्या होना चाहिए सम्मनित होना चाहिए जैसे X का मान Y के बराबर है तो Y का मान Y के बराबर रख सकते हैं क्योंकि X का मान Y के बराबर है तो मैंने X के जगर क्या रख दिया Y रख दिया और Y का लेड़ी मान है तो Y बराबर Y या तो x बराबर x कर लिजे तो स्वयम से क्या वो अगर बराबर हो तभी वो स्वतुल्य होगा clear है अगर मालीजे यहां पर हम लेते हैं कुछ और ले लेते हैं मान जैसे हम change करके लेते हैं और उसको बताते हैं कि क्या वो स्वतुल्य होगा या नहीं जैसे a greater than b तो A greater than B तो है क्या B greater than A होगा ये तो होगा लेकिन B less than A होगा देखे ये स्वतुले होगा लेकिन ये स्वतुले नहीं होगा अभी भी बहुत सारे आपके पास doubt होगे तो उडाउट को हम clear करेंगे 1D के प्रेश्णावली में तो चलिए 1D का जो प्रेश्णावली है जितने भी कोशन है मुझको शुरू करते लगाना उसमें सारे के सारे doubt आपके clear हो जाएंगे पहले कोशन से शुरू करते हैं तो ये है पहला कोशन पहले कोशन में करना गया पहले ये समझ लीजिए निम्न में कौन से सम्मंद स्वतूले है यहीं चीज़े बताना है कि स्वतूले कौन से है कौन से नहीं तो ये पहला कोशन है कि धन पुरूडांक में A प्लस B बराबर 9 क्या ये स्वतूले है या नहीं है ये चीज़े बताना है तो सबसे पहले आप समझ लीजिए कि A प्लस B बरावर 9 दिया गए ये इसको स्वतुले माना जाएगा या नहीं माना जाएगा तो हम तो कहेंगे कि नहीं माना जाएगा अब आप पूछेंगे कि क्यों तो चले ये बताते हैं कि क्यों नहीं माना जाएगा क्यों ये नहीं माना जाएगा ठीक है समझे A प्लस B बराबर 9 दिया गया है कोशन में तो हम क्या करेंगे A प्लस B बराबर 9 दिया गया है तो हम यहाँ पर क्या करेंगे A का मान A के बराबर लेंगे Sorry A बराबर B लेंगे ठीक है A का मान B के बराबर लेंगे ताकि हम स्वतूले रख सकें या स्वतूल को चेक कर सकें ठीक है? यह क्यों मैं लिया? क्यूंकि स्वतूले है या नहीं उसको पता करने के लिए मैंने A बराबर B ले लिया ठीक? A के स्थान पे A छोड़ दिया, प्लस B के स्थान पे A छोड़ दिया B का मन क्या है A है तो ये मैंने A कर लिया बराबर के 9 ठीक है मैंने स्वयम करने के लिए स्वयम कर लिया जो की परिभासाथ से था A प्लस A मिलकर 2 A हो गया बराबर के 9 तो A का मान जो आया है वो आया है 9 बटे के 2 क्या ये धान पूढ़ांक है जो मैंने लाया है क्या ये धान पूढ़ांक है अगर ये धान पूढ़ांक नहीं है तो स्वतुल्य नहीं होगा तो मैं कहूंगा ये धान पूढ़ांक नहीं है ठीक तो लिखेंगे अत्त ये स्वतुल्य नहीं है ठीक है क्यों नहीं है क्योंकि ये धन पुडांक नहीं है अगला कोशन समझिए सेकंड कोशन है पुडांकों के लिए सम्बंद का घन है ठीक है ये कोशन है तो बताना है कि क्या ये स्वतुल है होगा है या नहीं तो यह बुरा पुडांकों के लिए, तो पुडांक हम कोई ले लेते हैं, उससी से हम पता करेंगे कि वो पुडांकों का घं है या नहीं, तो मालीजे कोई हम पुडांक लेते हैं, दो-दो, यह मैं दो-दो क्यों लिया, क्योंकि इससे हम घं को भी पता कर सकते हैं, clear है, तो यहाँ पर दो दो not belong to R होगा क्योंकि यह relation नहीं बना रहा है। ठीक तो इसी प्रकार से check करेंगे का घं के लिए। घं के लिए मतलब अगर 2 का घं करेंगे तो क्या यह 2 के बराबर होगा जो कि मैंने 2 लिया था। तो क्या यह 2 के बराबर होगा दो का Q बराबर 8 होता है और 8 दो के बराबर नहीं होता तो यह हो जागा not is equal to तो यह अगर बराबर नहीं है तो हम क्या कहेंगे हम कहेंगे श्वतुल्य नहीं है श्वतुल्य नहीं है क्लियर है अगला कोश्चन समझिए क्लियर है अगला पूले होगा या नहीं होगा तो सबसे पहले आप समझें ये क्या बोला है सामान्तर के लिए ठीक है तो सामान्तर के लिए हम संबंध़ रेखा देख लेते एकस्ज़ाई तो लिखेंगे लिखेंगे संबंद संबंद रेखा x y के सामांतर है यह जो कि हमें question में दिया गया है संबंद रेखा x y के सामांतर है ठीक है अब यह बोला है कि उसका जो संबंद होगा क्या होगा तो बिल्कुल स्वातूल्य होगा स्वातूल्य होगा अब ये क्यूं होगा ये भी बताना जरूरी है तो चलिए क्यूं होगा ये भी हम बता देते हैं क्यूंकि रेखा रेखा जो X है वो क्या है स्वयम के भी सामांतर होगा इसलिए ये स्वतुले होगा एक बार फिर से समझेए सम्मंद रेखा X Y के अगर सामांतर है मतलब X भी सामांतर है Y भी सामांतर है तो ये स्वतुले तभी होगा क्योंकि X भी सामांतर है Y भी सामांतर है स्वयम के भी ये सामांतर होगा इसलिए ये स्वतुले है अगला समझेए question है सम्तल में इस्थित त्रिभूजों में समरूप सम्मंद देखें ये सम्तल में बात हो रही है किसमें सम्तल में इस्थित त्रिभूजों में क्या हो समरूप सम्मंद हो तो क्या ये स्वतुल्य होगा या नहीं होगा तो ये बिल्कुल स्वतुल्य होगा अब ये क्यों होगा ये चीजे बताना तो लिखेंगे सम्तल में इस्थित कोई भी सम्तल में इस्थित कोई भी त्रिभूज स्वयम के भी सम्रूप होता है ठीक है बात को समझेगा सम्तल में इस्थित कोई भी त्रिभूज स्वयम के भी अगर सम्रूप होता है तो वो स्वतुल्य होगा मैंने आपको परिभासा में ही बता दिया था अगर जो स्वयम के स्वयम के संबंद अगर बनाएगा वो सम्रूप वो स्वतुले होगा यह ग्या बनाा रहे शंबु बनारा है तो इसलिए यह अतह आतह यह स्वतुल्य है ठीक है यह सारह के सारह स्वतुले आपको तभी समझ में आगा जब आप इसके परिभासा को समझ जाएंगे जो की लो butt pass देखिए question है दहन पूरंकों में X और Y पारस्परिक क्या है अभाज है यह question तो देखें यहाँ पे जहाँ तक inverted कामा लगाए उसी को समझना होता है कि X और Y में क्या पारस्परिक अभाज है तो क्या यह स्वतूलSM होगा या नहीं होगा तो यह स्वतुल्य नहीं होगा अब पूछे क्यूं? क्योंकि X और Y ये तो अभाज है ठीक है? लेकिन ये स्वयम से भी तो बिभाज होगा स्वयम से तो कट जाएगा और किसी से तो नहीं कटेगा लेकिन स्वयम से कट सकता है इसलिए लिखेंगे एक्स स्वयम से बीभाज है इसलिए या अतह ये स्वतुल्य नहीं है या नहीं होगा ठीक है अगर स्वयम से बीभाज हो रहा है तो क्या बचेगा वो वन बचेगा इसलिए क्या ये स्वतुल्य नहीं होगा आजका अंतिम कोशन देखिए कोशन नमबर 6 तो आजका अंतिम कोशन देख लिए 6 नमबर प्रशनावली 1D में 1D में मात्र 6 कोशन थे जो की 6 कोशन आज ये मैं बता रहा हूं सिद कीजिए कि समुच्छ 1, 2, 3 देखि कोई समुच्छ दिया गया जिसका मान वन टू थ्री में आर 1, 1, 2, 2, 3, 3, 1, 2, 2, 3 द्वारा प्रदत सम्मण स्वतूलय है ये चीज़े हमें सिद्ध करना है कि ये जो समुच्चे है इस R द्वारा प्रदत क्या हो स्वतूल्य होना चाहिए ये चीज़े हमें सिद्ध करना है तो देखें जो हमारा समुच्चे दिया गया है लिखेंगे समुच्चे क्या दिया गया है 1 2 3 ये दिया गया है इनोटेट क वन टू और टू त्री ये चीज़े दिया गया है तो देखिए ये स्वत्व ले तो होगा ठीक है स्वत्व ले तो होगा लेकिन क्यूं होगा ये समचना जुरूरी है ठीक है देखिए समुच्च ये स्वयम के बराबर आर में है या नहीं ये चीज़े देखना पड़ेगा ज जब वो वन वन होगा देखते इसमें है कहीं यह है तू स्वयम के बराबर होना चीए जैसे टू टू यह स्वयम के बराबर होता है यहां पर मिल जाएगा थ्री भी थ्री थ्री होना चीए बराबर तो यहां पर हमें मिल जा रहा है थ्री यह भी मिल जाएगा तो जो भी हमारा समचे वो स्वयम के बढाबर इस आर वाले संबंद में हमें मिल रहा तो यह फलन क्या होगा स्वतुल्य होगा क्लियर है अगर अगर यहां पर चार मौजूद होता तो वो स्वतुल्य नहीं होता क्योंकि चार बराबर आपस में नहीं होता चारजर कहीं है नहीं है तो स्वयम की ये बराबर नहीं होता लेकिन ये चार नहीं है तो ये फलन इसके में है टोटल 1 1 2 2 3 3 है इसलिए ये सवतुले होगा इससे कोई मतलब नहीं है क्योंकि इसके जो समुच्चे है वो स्वयम के इसमें बर दिया जाएगा आप वहां से भी देख सकते हैं अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बारा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजेगा टाकि सूचना आपको मिल सके प्रति दिन सुब